मैं आज आप सबके लिए लेकर आई हूँ सभी की ऑल टाइम फेवरेट मटर पनीर की रेसिपी और आज इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे। ना ही इसमें कोई काजू यूज़ करेंगे और ना ही दही या फिर क्रीम यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ आप इस रेसिपी को एंड तक देखिएगा। तो चलिए देखते हैं कि इसे हम कैसे बनाते हैं।
Hi everyone, welcome to my channel. Friends, अगर मेरी रेसिपीज़ आप सबको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें ताकि मेरे जितने भी न्यू रेसिपीज़ आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी।
मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई गरम करेंगे और जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें लगभग दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल को भी अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल भी अभी काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसमें हम एक एक करके सारे पनीर के पीसेस को फ्राई होने के लिए डालेंगे। बहुत बार ऐसा होता है कि पनीर को फ्राई करने के बाद पनीर जो है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाता है, तो इसकी वजह से बहुत सारे लोग जो है वो पनीर को फ्राई करना प्रेफर नहीं करते हैं। लेकिन मैं आप सबको एक ट्रिक बताने वाली हूँ जिसे अपनाकर आप पनीर को फ्राई करने के बाद भी उसे बिल्कुल स्पंज के जैसा सॉफ्ट रख सकते हैं। और पनीर को अगर हम फ्राई करके यूज़ करते हैं तो टेस्ट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। तो फ्राई करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि इसे हम कैसे सॉफ्ट रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे सारे पनीर के पीसेस को फ्राई होने के लिए डाल दिए हैं, तो फ्लेम को यहाँ पे हम बिल्कुल हाई रखेंगे और एक तरफ से बस इसे हम एक मिनट के लिए हल्का सा फ्राई कर लेंगे। पनीर को हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए एक तरफ से, बस उसी वक्त इसे हम दूसरी तरफ इस तरीके से पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी बस इसी तरीके से हल्का कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे आप बस ध्यान रखें कि पनीर को हमें बहुत ज़्यादा भी फ्राई नहीं करने हैं। मैंने यहाँ पे पनीर को दोनों साइड से हल्का हल्का सा फ्राई कर लिए हैं, तो बस यहाँ पे फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे और इसे अलग प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। पनीर को बिल्कुल स्पंज की तरह सॉफ्ट बनाने के लिए हमें क्या करना होगा कि हम एक बर्तन में पानी लेंगे। आप चाहे तो गुनगुना पानी भी ले सकते हैं या फिर नॉर्मल पानी भी ले सकते हैं। इसमें हल्का सा नमक ऐड करेंगे और तुरंत ही हमने जो पनीर को फ्राई किए थे वो इसमें डिप कर देंगे और इसे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही डिप रहने देंगे या फिर जब तक कि हम मसाले ना रेडी कर ले। और फ्रेंड्स, आप ये ट्रिक एक बार ज़रूर से ट्राई करें। सच में इससे पनीर जो है वो बिल्कुल स्पंज की तरह सॉफ्ट बने रहते हैं और इसका टेस्ट भी जो है वो बहुत ही अच्छा आता है क्योंकि हमने पनीर को फ्राई करके यूज़ किए हैं। और ये ट्रिक आप कोई भी पनीर की रेसिपी के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसे हम इसी तरीके से डिप रहने देंगे और तब तक हम प्याज और मसाले भून कर रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए कढ़ाई को हम फिर से गर्म करेंगे और जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें मैंने दो मीडियम साइज़ प्याज को इस तरीके से रफली चॉप करके डाले हैं और फ्लेम को यहाँ पे हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे ही इसे हम लगभग तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
अब प्याज को हमें ज़्यादा बारीक काट के यूज़ करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फ्राई करने के बाद इसकी हम पेस्ट बनाएँगे, तो इसीलिए इसे हम इस तरीके से रफली चॉप करके यूज़ करेंगे। एक बार प्याज को अच्छे से चला लेने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे लगभग चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और साथ ही इसमें डालेंगे लगभग एक से दो इंच अदरक का टुकड़ा, ताकि अदरक और लहसुन भी जो है वो प्याज के साथ अच्छे से फ्राई हो जाए। मैंने यहाँ पे प्याज को लगभग पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। आप देख सकते हैं कि इसका जो कलर है वो लाइट गोल्डन हो चुका है। तो बस इसे हमें इतना ही फ्राई करना है। तो इस स्टेज पे इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ कटा हुआ टमाटर। टमाटर को भी हम रफली चॉप करके यूज़ करेंगे, ज़्यादा बारीक काट के यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फ्राई होने के बाद इसका जो है वो हम पेस्ट बनाएँगे। और इसे भी हम बस एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे ही फ्राई कर लेंगे, ताकि टमाटर जो है वो फ्राई होके अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। एक बार इन सभी को अच्छे से चला लेने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे लगभग वन टीस्पून नमक। नमक डालने से क्या होगा कि टमाटर जो है वो जल्दी से जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। तो बस इन सभी को एक बार अच्छे से चला लेंगे और इसे हम लगभग एक से दो मिनट के लिए और फ्राई कर लेंगे, या फिर जब तक कि टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। अभी टमाटर जो है वो अच्छे से फ्राई होके सॉफ्ट हो चुका है, तो बस इसे हमें इतना ही फ्राई करना है। यहाँ पे फ्लेम को हम बिल्कुल ऑफ कर देंगे और इसे हम ग्राइंडर जार में निकाल कर हल्का सा ठंडा होने देंगे। मैंने यहाँ पे सारे मसालों को ग्राइंडर जार में निकाल के रख लिए हैं, तो इसे बस हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। और जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए तो इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालकर इसकी हम एक स्मूथ सी पेस्ट रेडी कर लेंगे। प्याज टमाटर को भी मैंने पीस कर रेडी कर लिए हैं, तो इसे हम साइड में रखेंगे और मसाले घोल कर रेडी करेंगे। तो इसके लिए एक बाउल में मैंने यहाँ पे डेढ़ छोटे चम्मच हल्दी पाउडर लिए हैं। साथ ही इसमें हम डालेंगे two teaspoon red chilli powder और इसमें हम डालेंगे टू टीस्पून धनिया पाउडर। मसाले आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं अगर आप थोड़ा कम स्पाइसी खाते हैं तो। और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसकी हम पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे, ताकि जब इसे हम गरम तेल में फ्राई होने के लिए डालें तो मसाले जो है वो जले नहीं। तो सेम कढ़ाई को फिर से हम गरम करेंगे और जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें लगभग दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल को भी अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल भी अभी काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो इसमें हम लगभग हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे। साथ ही इसमें डालेंगे दो तेज पत्ते और दो सूखी हुई लाल मिर्च और बस कुछ सेकंड के लिए इन सभी को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। थोड़ी देर में ही जीरा जो है वो अच्छे से ब्राउन हो गया है, तो यहाँ पे फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे और इसके बाद इसमें हमने जो मसाला घोल कर रेडी किए थे वो डालेंगे फ्राई होने के लिए। बस आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि फ्लेम को बिल्कुल लो रखें और लगातार चलाते हुए बस इसे हम आधा से एक मिनट के लिए हल्का सा फ्राई कर लेंगे।
इसके बाद तुरंत ही प्याज और टमाटर का हमने जो पेस्ट रेडी किए थे वो भी इसमें डाल देंगे ताकि मसालों के साथ ये भी अच्छे से फ्राई हो जाए। और यहाँ पे फ्लेम को हम मीडियम टू हाई कर लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए लगभग पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे। अभी आप देख रहे होंगे कि मसालों का जो कलर है वो ऑरेंज दिख रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये मसाले फ्राई होंगे इसका जो कलर है वो ऑरेंज से रेड हो जाएगा और तेल भी जो है वो पूरी तरह से मसाले में से बिल्कुल सेपरेट हो जाएँगे। तो बस इसी तरीके से इसे लगातार चलाते हुए पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मसालों को फ्राई करते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं और आप देख भी सकते हैं कि मसालों का जो कलर है वो पूरी तरह से चेंज होकर रेड हो चुका है और तेल भी इसमें से सेपरेट होने लगे हैं और इसमें से एक अलग सी खुशबू भी आने लगी है। तो बस इसे हमें इतना ही फ्राई करना है और अब इसमें हम ऐड करेंगे हरा मटर। मटर आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे लगभग 250 ग्राम मटर यूज़ किए हैं और आप चाहे तो यहाँ पे फ्रेश मटर या फिर फ्रोज़न मटर कोई भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। मैंने भी यहाँ पे फ्रोज़न मटर यूज़ किए हैं। मटर को भी मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मटर को बस आधा से एक मिनट के लिए मसालों के साथ थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मटर को हम बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस इसे हम आधा से एक मिनट के लिए ही फ्राई करेंगे। मैंने यहाँ पे मटर को हल्का सा फ्राई कर लिए हैं और बस इसमें हम पानी ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने लगभग दो ग्लास पानी ऐड किए हैं। पानी आप अपने ग्रेवी के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा कम या फिर थोड़ा सा ज़्यादा। अगर आपको पतली ग्रेवी पसंद है तो थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालें या फिर गाढ़ी पसंद है तो थोड़ा सा कम डालें। एक बार इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। फ्लेम को यहाँ पे हाई कर लेंगे और इसके बाद इसमें एक बॉयल आने देंगे। जब तक कि इसमें एक बॉयल आएगा तब तक पनीर को हम पानी में से निकाल कर रख लेंगे। आप देख सकते हैं कि पनीर जो है वो फ्राई करने के बाद भी कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। मैं इसे प्रेस कर रही हूँ तो ये इजीली प्रेस हो रहा है और ये बिल्कुल स्पंज की तरह प्रेस हो रहा है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पनीर जो है वो फ्राई करने के बाद भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। इधर ग्रेवी में भी एक अच्छा सा बॉयल आ गया है तो पनीर को इसमें हम डाल देंगे और एक बार चला लेने के बाद इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे लगभग वन टीस्पून नमक ऐड किए हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। बट नमक डालते वक्त थोड़ा सा ध्यान रखें क्योंकि हमने प्याज को फ्राई करने वक्त भी नमक ऐड किए थे। एक बार इन सभी को हम चला लेंगे, इसके बाद फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे हम ढककर लगभग आठ से दस मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे। मटर पनीर को पकाते हुए लगभग आठ से दस मिनट हो गए हैं तो ढक्कन हटा के इसे हम एक बार चेक कर लेंगे।
मटर पनीर जो है वो पूरी तरह से ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। बस इसमें हम थोड़ा सा लास्ट में गरम मसाला ऐड करेंगे। बट ये अभी ही दिखने में कितना ज़्यादा यमी और टेस्टी लग रहा है और ग्रेवी भी काफ़ी ज़्यादा थिक हो चुका है। ग्रेवी आप अपने अकॉर्डिंग गाढ़ी या फिर पतली रख सकते हैं। तो बस इसमें हम ऐड करेंगे लगभग हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। एक बार फिर से इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे हम फिर से ढक देंगे और ढककर लो फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए गरम मसाला को और पका लेंगे। तो बस थोड़ी देर में ही ये मटर पनीर की जो सब्ज़ी है वो पूरी तरह से रेडी हो चुका है। तो लास्ट में इसमें डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और अब ये पूरी तरह से सर्व करने के लिए रेडी है। आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा यम्मी और टेस्टी लग रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे अब हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं।
आप इस मटर पनीर की रेसिपी को किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। प्लेन रोटी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ, प्लेन राइस, जीरा राइस या फिर पूरी के साथ, सबके साथ ही ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और आप इसे लंच, ब्रेकफास्ट या फिर डिनर कभी बनाकर खा सकते हैं। और आप इस तरीके से एक बार इसे ज़रूर से ट्राई करें, ये सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताएँ कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी।
फ्रेंड्स, अगर मेरी आज की रेसिपी आप सबको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।